जय श्री कृष्ण दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं हरिवंश पुराण के तेईसवें दिन का अध्याय प्रारंभ कर रहे हैं। आप सभी जानते हैं कि हरिवंश पुराण का महत्व बहुत है। हरिवंश पुराण उन सभी दोषों को खत्म करता है जिन भी स्त्रियों को मासिक धर्म ठीक नहीं होता या जिनकी काख बंद है या जिनकी अभी तक कोई संतान नहीं है या केवल एक ही संतान है, उन सभी दोषों को समाप्त कर उन्हें संतान सुख की प्राप्ति होती है। हरिवंश पुराण का महत्व बहुत है, इसको अवश्य सुने। इसके सुनने मात्र से ही सभी दोषों का नाश होता है और संतान सुख की प्राप्ति होती है। अध्याय प्रारंभ करने से पहले जो पहली बार मेरी वीडियो को सुन रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में घंटी के बटन को भी दबाएं, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। बोलो हरिवंश पुराण की जय। हमने पहले अध्याय में बताया था कि भगवान कृष्ण ने किस प्रकार कंस का वध किया और मथुरा पर उग्रसेन को स्थापित किया और अपने माता-पिता को कारागार से छुड़वाया। आज उसी कथा का आगे से प्रारंभ कर रहे हैं कि कंस की पत्नियां अस्थि और प्राप्ति नामक कंस की दो पटरानियां थीं। वे स्वामी कंस के निधन होने पर दुखित होकर अपने पिता जरासंध के राजभवन में चली गई। वहां जाकर उन्होंने अपने वैधव्य का सारा कारण बताया। उस अप्रिय समाचार को सुनकर जरासंध शोक एवं क्रोध से आग बबूला हो उठा। उसने तेईस अक्षौहिणी सेना के साथ चारों ओर से मथुरापुरी को घेर लिया। वह पृथ्वी को यादव शून्य करने का उद्योग कर रहा था। भगवान ने देश और काल के अनुरूप अपने अवतार का प्रयोजन सोचकर यह निश्चय किया कि जरासंध का वध करना तो अभी उचित न होगा। भगवान ने सोचा कि उसके जीवित रहने पर ही फायदा है, यह सेना जुटाने का काम करता रहेगा और बड़ी तत्परता से करता रहेगा। ऐसा होने पर दुष्ट सेना के संहार से पृथ्वी का भार हल्का होगा और धर्म की रक्षा हो सकेगी। भगवान ऐसा ही विचार कर रहे थे कि आकाश से सूर्य के समान चमचमाते दो रथ उतरे, जो सारथी एवं अस्त्र शस्त्रों से सुसज्जित थे। भगवान ने अपने भाई बलराम से कहा, आर्य, यादवों के समक्ष महान संकट उपस्थित है। यह आपका रथ है, आप इस पर चढ़कर शत्रुओं का संहार करें।
और यह कहकर भगवान अग्र सहित कवच धारण पृथक पृथक रथ पर चढ़कर कुछ थोड़ी सी सेना साथ ले युद्ध के लिए निकल पड़े। उन्होंने युद्ध स्थल में पहुँचते ही भीषण शंख ध्वनि की, जिससे शत्रुओं का हृदय कांप उठा। जरासंध ने आगे बढ़कर बड़ी विशाल सेना से उन दोनों भाइयों को घेर लिया और अस्त्र शस्त्रों की भीषण वृष्टि से उन्हें ढक लिया। भगवान ने शत्रु सेना द्वारा प्रशिक्षित तीक्ष्ण बाणों की वर्षा से अपनी सेना को भी अपनी सेना को पीड़ित देख शार्ङ्गधन्वा धनुष चढ़ाया और उससे भयंकर तीक्ष्ण बाण छोड़ने लगे। जन से शत्रुओं के हाथी, रथ, घोड़े और पैदल सेना कट कट कर पृथ्वी पर गिरने लगी। युद्ध भूमि में उनके रक्त से एक विशाल नदी बह चली। उसमें कटी हुई भुजाएँ, सर्प के समान खोपड़ियाँ, कछुओं के समान हाथी, दीपों के समान एवं घोड़ों के रुंड मुंड घड़ियालों के समान दिख पड़े। इस प्रकार दोनों भाइयों ने खेल खेल में ही संपूर्ण सेना का संहार कर डाला। जरासंध का रथ टूट गया। बलराम ने आगे बढ़कर उसे पकड़ा और पार्श्व में बाँध लिया, किंतु भगवान ने और भी सेना के संहार की इच्छा से उसे छोड़ दिया और वह लज्जित हो वहाँ से लौट गया। मार्ग में उसने तपस्या करने का संकल्प किया, परंतु उसके राजाओं ने नीति वाक्य द्वारा समझा बुझाकर उसे रोक दिया। वह दुखित मन से अपनी राजधानी मगध में चला गया। अनंतः वह पुनः युद्ध करने के लिए सेना जुटाने लगा। भगवान भी जरासंध को जीतकर मथुरा लौटे, किंतु जरासंध के युद्ध का अभी अंत नहीं हुआ था। उसने तेईस तेईस अक्षौहिणी सेना सहित सत्रह बार मथुरा पर चढ़ाई की, किंतु भगवान उसे के प्रति बार बार परास्त होते गए और अठारहवें संग्राम में युद्ध के लिए नारद जी के संकेत पर काल यवन आ गया। उसने तीन करोड़ म्लेच्छ सेना के साथ मथुरापुरी को घेर लिया। भगवान ने बलराम की सलाह से विश्वकर्मा द्वारा समुद्र के अंदर किले के रूप में द्वारिकापुरी का निर्माण कराया, जो समुद्र के अंदर बारह और बाहर उन्नीस योजन की थी। विश्वकर्मा ने इसमें अपनी अद्भुत कारीगरी का प्रदर्शन किया था। उसमें गली, चौराहे, वन, उपवन, आराम आदि बड़े सुंदर बने थे। भगवान में नाना प्रकार की दिव्य मणियाँ चमचमा रही थी भवन में। भगवान के योग माया द्वारा सोते हुए मथुरा वासियों को वहीं ले गए। केवल युद्ध करने वाली थोड़ी सी सेना मथुरा के तट पर मोर्चों पर लगा दी। भगवान ने उनकी रक्षा में अपने भाई बलराम को नियुक्त किया और उनसे कुछ गुप्त परामर्श कर कालयवन से लड़ने के लिए स्वयं निशस्त्र ही नगर से बाहर निकले। कालयवन बहुत ही शक्तिशाली और अजेय था। उसको वरदान था कि वह पृथ्वी पर जन्मे किसी भी योद्धा से शस्त्र से नहीं मरेगा। भगवान उसको मुचुकुंद के द्वारा इसका वध कराना चाहते थे, इसीलिए स्वयं निशस्त्र होकर उसके सामने गए और कहा कि हे मुचुकुंद, अगर तू इतना शक्तिशाली और बलवान है तो इसमें सेना का क्या काम है? क्यों हम अपनी सेना का युद्ध करके इनका संहार करें? क्यों ना हम दोनों अकेले ही युद्ध करें और जो हम दोनों में से विजयी होगा उसी की सेना जीती हुई मानी जाएगी। कालयवन बहुत शक्तिशाली था, उसके अपने ऊपर बहुत घमंड था। उसने हाँ कहा और कहा कि ठीक है, हम दोनों ही युद्ध करेंगे। भगवान कृष्ण ने कहा कि यहाँ देखो मैं अकेला हूँ, लेकिन तुम्हारे पीछे तुम्हारी सेना खड़ी है, तो कहीं हम दूर चलते हैं जहाँ पर सिर्फ तुम हो और मैं हूँ, और जो लौट कर वापस आएगा वही जीता माना जाएगा। कालयवन भगवान कृष्ण की बात को मान गया। कालयवन एक बहुत ही शक्तिशाली योद्धा था। उसके पिता, उनके पिता महर्षि गार्ग्य थे, जो बहुत ही तपस्वी थे, परंतु एक बार उनके साले ने उन्हें नपुंसक कह दिया, जिस क्रोध से उन्होंने महर्षि गर्ग ने बहुत ही तपस्या करी और भगवान शिव को प्रसन्न किया और उनसे ऐसे पुत्र की कामना करी जो किसी से उसका वध ना हो, ना कोई उसे शस्त्र मार सके। यवन देश के राजा का कोई पुत्र ना था। उसने महर्षि गर्ग की बहुत सेवा करी और उन्हें प्रसन्न कर उस पुत्र को मांगा। जो पुत्र पैदा हुआ था वही कालयवन कहलाया। वह अपने से बढ़कर किसी को वीर नहीं मानता था, इसीलिए जरासंध के कहने पर उसने उनकी मित्रता को स्वीकार कर लिया और भगवान कृष्ण और बलराम से युद्ध करने के लिए तैयार हो गया, क्योंकि वो ऐसे युद्ध की, ऐसे योद्धा की तलाश में था जो उसको हरा सके। वह अपने ऊपर से किसी को भी बलवान नहीं मानता था। वह अपने आप को सबसे अधिक बलवान और अमर समझता था। इसी कारण से उसने भगवान कृष्ण और बलराम से युद्ध करने के लिए तैयार हो गया और अपनी सेना लेकर आ गया। कालयवन ने देखा कि भगवान कृष्ण निशस्त्र और पैदल हैं, अतः मैं भी निशस्त्र हूँ और पैदल ही इनसे युद्ध करूँगा। ऐसा विचार कर वह भगवान की ओर दौड़ा, किंतु भगवान भी उसे आता देखकर भाग खड़े हुए। वह भी उनके पीछे पकड़ने की इच्छा से दौड़ने लगा, किंतु पकड़ न सका। भगवान पद पद पर हस्त प्राप्त की तरह अपने को दिखाते हुए कालयवन को दूर पर्वतों की कंदरा में ले गए और वहां जाकर अदृश्य हो गए। कालयवन वहां एक सोते हुए पुरुष को देखकर कहने लगा, अरे इतनी दूर मुझे लाकर यह कैसा निश्चिंत सो रहा है। इस प्रकार उसने उसे ही कृष्ण समझकर उसको एक लात मारी। वह सोता हुआ पुरुष घबराकर उठ बैठा। उसने चारों ओर दृष्टि डाली तो समीप में स्थित कालयवन को देखा। उस पर उस पुरुष की क्रोध भरी दृष्टि पड़ते ही उसके शरीर में आग लग गई और वह तुरंत पृथ्वी पर गिरकर भस्म की भस्म की तरह ढेर हो गया। वह सोता हुआ व्यक्ति कोई और नहीं, मुचकुंद थे। वह इस इक्ष्वाकु वंश में उत्पन्न राजा मानधाता का पुत्र था। उसका नाम मुचकुंद था। देवताओं की प्रार्थना पर उसने चीरकाल तक असुरों से देवता की रक्षा की थी। देवताओं ने प्रसन्न होकर उससे वर मांगने की इच्छा की तो उसने निंद्रा का वरदान मांगा और साथ ही यह भी कहा, जो मूर्ख बीच में तुम्हें जगाएगा वह तुरंत ही तुम्हारी दृष्टि से भस्म हो जाएगा। उसकी शयन गुफा मथुरा मंडल की दक्षिण सीमा पर धवलपुर में थी। वह उसी में जाकर सो रहा था। काल यवन के भस्म हो जाने पर भगवान ने मुचकुंद को दर्शन दिया। भगवान की तेजमयी झांकी से मुचकुंद अभिभूत होकर चकित हो रह गया। उसने प्रणाम कर अपना परिचय देते हुए भगवान का परिचय पूछा कि भगवान ने कहा, हे राजन, मेरे जन्म कर्म और नाम के अनंत हैं, उनका अंत नहीं। मनुष्य किसी तरह पृथ्वी के रजकणों का गिन सकता है, किंतु गुण कर्म अनुसार मेरे नामों की गणना नहीं की जा सकती। फिर भी आधुनिक मेरे जो जन्म कर्म है उन्हें सुनो। ब्रह्मा की प्रार्थना पर पृथ्वी पर भार उतारने के लिए मैंने यदुकुल में अवतीर्ण हुआ हूँ। वासुदेव कृष्ण आदि मेरे नाम हैं। कंस आदि बड़े बड़े दैत्यों को मैंने मारा है। इस कालयवन को भी तुमको निर्मित बनाकर मैंने ही मारा है। इस प्रकार अपना परिचय देते हुए भगवान ने मुचकुंद से कहा, राजन, पूर्व जन्म में तुमने मेरी बड़ी आराधना की थी। मैं तुम पर बहुत प्रसन्न हूँ। तुम्हारे अनुग्रहार्थ ही मैं यहाँ गुफा में आया हूँ। तुम्हारी जो इच्छा हो मुझसे वर मांग लो। भगवान के इस प्रकार कहने पर मुचकुंद ने कृष्ण की को प्रणाम किया और गर्ग के वाक्य का स्मरण कर उनको नारायण जान उनकी स्तुति करते हुए कहा, हे भगवान, आपकी मर्यादा से मोहित हो स्त्री पुरुष दोनों ही सुख की इच्छा से दुखों की जन्मभूमि इस गृहस्थाश्रम में ही आसक्त रहते हैं। आपकी और उनकी दृष्टि नहीं होती। दुख और परिपूर्ण दुर्लभ शरीर, नर शरीर पाकर भी ये आपके चरण कमलों का भजन ना कर सके तो पशु के समान हैं, अंधकूप में ही पड़े रहते हैं। हे नाथ, मेरा भी सारा समय और सारा जीवन स्त्री पुत्रादि की चिंता में ही नष्ट हो गया। विषयी मनुष्य संसार में स्त्रियों का मरकट बनकर उनके इशारे पर नाचता फिरता रहता है। उन्हीं के निर्मित नाना प्रकार के सकाम कर्मों में उलझकर उनकी तृष्णा उत्तरात्र बढ़ती रहती है। कभी ऊपरी मन से भोगों का परित्याग कर तपस्या में प्रवृत्त होता है, किंतु भोग की इच्छा से दान पुण्य किया करता है। उसकी अंतर्वासना नष्ट नहीं होती। इस प्रकार उसे कभी भी सुख शांति का अनुभव नहीं होता। अतएव हे भगवान, मुझे बंधन के हेतु वरों की इच्छा नहीं है। मैं आपकी शरण में हूँ, आप मेरी रक्षा करें। इस प्रकार मुचकुंद ने तेरह श्लोकों से भगवान की स्तुति की। भगवान ने कहा, महाराज, तुम्हारी बुद्धि बड़ी निर्मल एवं ज्ञान संपन्न है, जो वरों से प्रलोभित करने पर भी विषयों की आकृष्ट नहीं हुई। अब तुम स्वेच्छा से पृथ्वी विचरण करो, तुम्हें हमारी निश्चल भक्ति प्राप्त होगी, जिससे दूसरे जन्म में तुम ब्राह्मण होकर मुझे प्राप्त कर सकोगे। बोलो कृष्ण भगवान की जय। दोस्तों, आज हरिवंश पुराण के तेईसवें अध्याय का यहीं विश्राम होता है। बोलो हरिवंश पुराण की जय।